भगवान की दया से इस बार मेरे खेत में कितने दानेदार भुट्टे हो गए हैं। ये अच्छी कीमत में बिक जाएंगे तो बहुत से रुके हुए काम हो जाएंगे।
गरीब किसान भानु अपने भुट्टे के खेत में काम कर रहा होता है। तभी शाम का सूरज डूब जाता है। इतने में आसमान में बादल घिर आते हैं, जिससे सभी किसान अपने अपने घर जाने लगते हैं और बगल के खेत वाला शामू कहता है,
अरे ओ भानु, आज क्या रात खेत में ही काटने का इरादा है? घर चल, देख आसमान कितना काला है, बहुत जोर की बरसात पड़ने वाली है। तुम चलो शामू भैया, वो खेत में बहुत ज्यादा खरपतवार उगे हुए हैं, बस उन्हें साफ करके जाऊंगा। जैसी तेरी मर्जी भाई।
कुछ देर में सारे खरपतवार उखाड़ कर भानु थोड़े भुट्टे तोड़कर घर ले आता है, जहां गरीब पत्नी रेवती दो बेटियों, दस साल की अनीता और सात साल की मनीषा के साथ बैठी थी। तभी बड़ी तेज तूफानी बारिश शुरू हो जाती है।
माँ जल्दी से खाना बना दो ना, भूख लगी है।
बस बना रही हूँ लाडो, तेरे पिताजी को आ जाने दे। अजी आ गए आप, राशन लाए? घर में अन्न का एक दाना भी नहीं बचा बनाने को।
नहीं रेवती, जाकर बनिया से थोड़ा उधार मांग ला।
तभी रेवती बड़े दुख से कहती है, अजी मैं सांझ को ही गई थी, मगर बनिया ने उधारी देने से मना कर दिया। आखिर कब तक हम ये गरीबी भरी जिंदगी जिएंगे? अजी कब तक? <laughs>
तू चिंता मत कर रेवती, भुट्टों की फसल बहुत अच्छी हुई है। कल की फसल की कटाई करके मंडी में बेच आऊंगा और फिर इस बनिया का उधार चुकता करके घर भी पलस्तर करा लेंगे। हाँ, और और फिर अपनी दोनों बेटियों का एक अच्छे से स्कूल में दाखिला भी कराना है। चल अभी के लिए ये भुट्टा लाया हूं, इसे ही चूल्हे पे सेंक दे, सब इसी से पेट भर लेंगे।
पूरा गरीब परिवार उस रात भुट्टे खाकर सोता है। भानु की सारी आशा उसके भुट्टों की खेती पर निर्भर थी, लेकिन रात भर की बरसते बादल ने उसे सोने नहीं दिया। उसे फसल की चिंता लगी हुई थी। वह बिछौने से उठा और बोरी ओढ़कर खेत पर जाने के लिए तैयार हो गया।
रेवती, ओ रेवती, किवाड़ बंद कर ले।
अजी तुम कहाँ चल दिए इतने तूफान में?
खेत में नाला बनाने जा रहा हूं, वरना फसल डूब गई तो सारी किए कराए पर पानी फिर जाएगा, फिर साल भर क्या खाएंगे। ये भुट्टों की खेती ही आखिरी आस है परिवार जलाने की। मुझको जाने दे रेवती।
भानु को जाते देखकर रेवती के दिल में बिगड़े मौसम को देखकर डर था। आसमान में तेज तेज बिजली कड़क रही होती है। तभी एक बिजली भानु पर गिर जाती है और दुर्भाग्य से उसकी मौत हो जाती है। पति के जाने के बाद जैसे उस गरीब और दोनों बेटियों पर दुखों का पहाड़ टूट जाता है। सारे भुट्टे तोड़कर वह बेचने अनाज मंडी में जाती हैं, जहां पूरे रास्ते में पानी भरा होता है। हे भगवान, ये तो पूरे रास्ते पर बाढ़ लगा हुआ है। पता नहीं अनाज मंडी और कितनी दूर है। बस मेरी फसल बिक जाए ताकि मैं अपनी बेटियों को खाना खिला पाऊं।
चिंता मत करो ना, हमारे भुट्टे बहुत किफ़ायती और दानेदार हैं, व्यापारी इसके अच्छे दाम देंगे।
थोड़ी देर में दोनों गरीब माँ बेटी अनाज मंडी में आती हैं, जहां सारे किसान अपनी फसल लाकर बेच रहे थे।
लाओ, क्या है बोरी में?
अंकल इसमें भुट्टे हैं।
एक बोरी के सौ रुपए दूंगा, ये पकड़ो दो सौ की दो बोरी के।
इतने कम पैसे देखकर दोनों गरीब माँ बेटी दुखी हो जाती हैं और अनीता भुट्टे बेचने से मना कर देती है।
माँ, हम भुट्टे नहीं बेचेंगे।
भुट्टे नहीं बेचेंगे तो दाना पानी का बंदोबस्त कहाँ से करेंगे बिटिया?
माँ, पिताजी ने ये भुट्टे अपने खून पसीने से उगाए थे और कितने हजारों की जमा पूंजी लगाई थी। हम उस पूंजी को दुगना बढ़ाएंगे। हम खुद से भुट्टे भून कर बेचेंगे।
अनीता का दिखाया गया कमाने का रास्ता गरीब रेवती को उचित लगता है। हाँ, बरसात के मौसम में भुट्टे अच्छे चलेंगे, किसी तरह खाने लायक गुजारा हो जाएगा। दोनों गरीब माँ बेटी भुट्टे की बोरी वापस घर लाती हैं, जहां घर की कमजोर छप्पर वाली छत टपक रही थी और मनीषा पानी साफ कर रही थी।
माँ, दीदी आप दोनों आ गए? भुट्टे बिके नहीं क्या? बिक जाएंगे मनीषा, बस तू मन लगा कर पढ़।
अगले दिन से गरीब माँ बेटी फुटपाथ पर आकर कोयले पर भुट्टे भून कर बेचने लगती हैं।
कोयले के भुने भुट्टे, आओ आओ प्यारे प्यारे लोगों, खाओ दानेदार खट्टे नींबू वाले भुट्टे।
तभी हल्की फुल्की बारिश में भुट्टे की सौंधी महक से राहगीर भुट्टे खाने के लिए खींचे चले आते हैं। तभी कुछ मजदूर भी ललचाते हुए बोले,
अरे ओ राजू, सवेरे से सड़क पर खड़े हैं, आज तो एक भी दिहाड़ी नहीं बनी। अरे बारिश इतनी जोरम जोर है भैया, काम धंधा चौपट कर दिया। अब देखो यहाँ गर्मा गर्म भुट्टे बिक रहे हैं, चलो खा आते हैं। हाँ चलो।
मजदूर भुट्टे वाली के पास आते हैं।
अरे बहन जी, जरा दो भुट्टे सेकना और हाँ नींबू मसाला अच्छे से लगाना।
जी भैया जी। रेवती जल्दी जल्दी कोयला सुलगाने लगती है, तभी ताबड़तोड़ बारिश आ जाती है। बारिश के चलते ग्राहक टिक कर खड़े नहीं हो पाते।
अरे रहने दो, तुम्हारे भुट्टे तो बारिश में भीग गए, ये खाने में करारे नहीं लगेंगे, मजा भी नहीं आएगा।
अरे रुकिए काका, हम आपको दूसरे भुट्टे भून कर देते हैं।
अनीता एक बड़ी सी पन्नी खोलकर अपनी माँ को ढकती है और खुद बारिश में भीगती है। गरीब माँ भुट्टे सेक कर ग्राहकों को देती है। गरीब के लिए दो पैसे कमा पाना सबसे बड़ी दुविधा है, खासकर जब बरसातों का मौसम हो।
अरे वाह, तुम गरीब माँ बेटी के भुट्टे तो बहुत चटकारेदार है, है ना बिरजू? हाँ भैया, मेरे यार बारिश के ऐसे ठंडे ठंडे मौसम में गर्मा गर्म मसालेदार भुट्टे खाने का मजा ही अलग है। कितने पैसे बने?
जी बीस रुपए भैया जी।
ये लो।
दोनों मजदूर पैसे देकर चले गए, लेकिन गरीब माँ बेटी उसी बारिश में शाम तक रुकी रहीं। पहले पहले दिन कुछ ज्यादा बिक्री नहीं हुई थी। लाडो, हमने आज केवल पांच भुट्टे बेचे हैं, ऐसे गुजर बसर कैसे चलेगा? ऊपर से छप्पर का कोई भरोसा नहीं कब टूट जाए, उसकी भी मरम्मत करानी है। कहते हुए गरीब माँ दुख से भर गई। तभी बेटी अनीता ने दिलासा देते हुए कहा,
सब धीरे धीरे होगा माँ, तब तक हमको हिम्मत रखनी होगी।
अगले दिन दोबारा से दोनों माँ बेटी भुट्टे बेचने रोड पर आती हैं। उस दिन मौसम खुला होने की वजह से सड़कों में काफी चहल पहल थी।
माँ, तुम जल्दी से कोयला सुलगाकर भुट्टे सेकना शुरू करो।
पर बेटी, लोगों को तो आ जाने दे, वरना भुट्टे ठंडे हो जाएंगे तो कोई नहीं खरीदेगा।
माँ, भुट्टे ठंडे होने से पहले यहाँ भीड़ जम जाएगी। देखो मौसम कितना सुहाना है।
रेवती ने भुट्टे सेकने चालू कर दिए और बेटी पुकार लगाने लगी,
आइए आइए, गर्मा गर्म चटकेदार मसालेदार कोयले के भुने भुट्टे खाइए, सिर्फ दस रुपए में, दस रुपए में दाने वाले भुट्टे।
अनीता ने जैसा कहा था सच में वैसा ही हुआ। देखते देखते लोगों की भीड़ उमड़कर उन गरीब माँ बेटी के पास भुट्टे खाने आ गई और चंपा चमेली दो सहेली भी आती हैं। अरे वाह, क्या बढ़िया सौंधी खुशबू आ रही है भुट्टों में से। अरे ओ बहना, कैसे दिए भुट्टे?
जी, एक भुट्टा दस रुपए का है और एक दर्जन लेने पर सौ के लग जाएंगे।
हैं, एक दर्जन लेने पर बीस रुपए बचेगा। चंपा, हमारा तो परिवार भी बड़ा है और भुट्टे का शौकीन। ऐसा करो, बारह भुट्टे भून दो और हाँ, नींबू मसाला निचोड़ कर लगाना।
जी बिल्कुल।
ग्राहक की लंबी तादाद देखकर रेवती एक बार में चार पांच भुट्टे साथ रखकर सेकती है और अनीता उसमें नींबू मसाला लगा कर देती जाती।
ये लीजिए आपके भुट्टे और ये आपके।
ये लो पैसे बहन। अच्छा, कल से हमारे लिए रोज इतने ही भुट्टे सेक देना। वो बारिशों के मौसम में हमारे परिवार वाले बड़े शौक से भुट्टे खाते हैं।
जी बिल्कुल आंटी, कल से आपको इतने भुट्टे मिल जाएंगे।
दोनों सहेली उनकी परमानेंट ग्राहक बन गई, जिससे गरीब माँ बेटी के भुट्टे की बिक्री बढ़ गई। अब रोज उनके बीस भुट्टे बिकना तो एकदम तय हो गए।
माँ, आज तो सारे भुट्टे तीन चार बजे तक ही खत्म हो गए, चलो घर चलते हैं।
हाँ चल अनीता, आज खेत से टोकरी भरकर ताजे भुट्टे तोड़ कर लाएंगे। दोनों माँ बेटी सुबह भुट्टे के खेत में आती हैं और तोड़ने लायक तैयार हो चुके सारे भुट्टे तोड़ कर लाती हैं। रेवती तीनों के लिए खाना बनाती है, तभी मूसलाधार की बारिश शुरू हो जाती है, जिससे छत की मिट्टी झड़ने लगती है और खाने की थाली में गिरती है। तो मनीषा रोते हुए मायूसी से बोलती है,
माँ, अनीता दीदी, आप दोनों छत कब ठीक करवाओगी? रोज रोज ऐसे ही मिट्टी निकलती है। सबके पास पक्के पक्के मकान वाले घर हैं, फिर हमारे पास अच्छा घर क्यों नहीं है?
ये सुनते ही दोनों माँ बेटी का दिल अपार दुखों से भर जाता है। तभी रेवती ने उदास मन से दिलासा देते हुए कहा, बस थोड़े ही दिनों का और दुख है लाडो, फिर हमारा कच्चा घर भी पक्का और मजबूत हो जाएगा, फिर हम चैन से रहेंगे। अपनी गरीब छत के ढांचे को देखकर दोनों माँ बेटी ने जल्दी से जल्दी पैसे इकट्ठे करने के लिए अपनी मेहनत को बढ़ा दिया और तड़के सुबह से ही भूखी प्यासी भुट्टे लेके बेचने के लिए घर से निकल जाती हैं। फिर कहते हैं ना, किसी काम में अगर आप पूरी मेहनत लगा दो तो सफलता आपकी होकर रहती है। देखते देखते बारिश के मौसम में गरीब माँ बेटी के चटपटे गर्म भुट्टे की मांग खूब बढ़ी। उनकी एक दिन की अच्छी खासी कमाई होने लगी, जिससे उन्होंने छत पक्की करने का काम शुरू करवा दिया।
लेकिन कई बार जिस दिन बारिश ज़्यादा होती तो उन्हें कठिनाई भी उठानी पड़ती, लेकिन धीरे धीरे बढ़ती कमाई से वो एक छप्पर लगाकर भुट्टे बेचने लगी, जिससे अब बारिशों के मौसम में घूमने निकले लखपति लोग भी उस गरीब माँ बेटी की टपरी में रुककर भुट्टा ज़रूर खाते थे। लेकिन अभी भी वो बारिशों के मौसम में भुट्टा बेचती है, क्योंकि ये काम उनकी जीविका बन चुका था। साथ ही वह खेतों में पूरे साल खूब भुट्टे उगाती और बेचती और सफल भुट्टे वाली के नाम से मशहूर हो जाती हैं।